गुड मॉर्निंग, नमस्ते दोस्तों, आप जुड़े हैं JH TECH चैनल के साथ में। मैं हूं हरजीत सिंह चौहान। तो शुरू करते हैं आज का नया टॉपिक। राजस्थान GK हम जो पढ़ रहे थे उसमें हम आज पढ़ेंगे राजस्थान की स्थिति। तो मेरे साथ जुड़ के रहिए और लीजिए आप भी नॉलेज अपग्रेड कीजिए आपके आने वाले एग्जामों में, जैसे REET हो गया, Forester हो गया, Forestguard हो गया और जेल प्रहरी हो गए, पटवारी, ग्राम सेवक, जो भी जिस तरह के एग्जाम पर एग्जाम है उसमें अपन ये चीज़ें आपके आएंगी, इससे क्वेश्चन आपके उठते हैं। तो आइए देखते हैं हम सबसे पहली स्लाइड से। आज हम पढ़ने जा रहे हैं राजस्थान। राजस्थान के जैसे हमने बताया था पिछली बार परिचय दिया था, तो परिचय के अंदर क्या अपना थोड़ा सा एक छूट गया था कि इसको और क्या कहते हैं। तो इसको जैसे सबसे पुरानी जो अपना ऋग्वेद है उसमें इसको ब्रह्मव्रत बोला गया है, तथा वाल्मीकि की जो रामायण थी उसके अंदर इसको मरुकांतर बोला गया है, क्योंकि ये अरावली के आसपास का क्षेत्र बताया जाता है। और अरावली जो है आपके सबसे पुरानी ये पर्वत श्रृंखला है जो आपके भूमध्य सागर तक जाती है, तो जिसको आडावल भी बोला जाता है। तो उससे पता लगता है कि इसके आसपास का कोई क्षेत्र है, तो वो राजस्थान के बारे में ही बात होती है। ठीक है दोस्तों, तो अब हम पढ़ते हैं राजस्थान की स्थिति एवं विस्तार के बारे में कि राजस्थान की स्थिति कहाँ कैसी है भारत के सापेक्ष, वर्ल्ड के सापेक्ष, और इसका विस्तार कहाँ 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 तक है। तो ये आइए देखते हैं, मेरे साथ जुड़े रहिए। नेक्स्ट हम देखते हैं अभी दोस्तों राजस्थान की स्थिति एवं विस्तार के अंदर राजस्थान की स्थिति। सबसे पहले देख लेते हैं इसका क्षेत्रफल। क्षेत्रफल इसका कितना है? क्षेत्रफल में ये भारत में पहले स्थान के ऊपर है, क्योंकि इसका क्षेत्रफल है तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस पॉइंट चौहत्तर वर्ग किलोमीटर। सबसे बड़ा जो राज्य था उससे पहले आपके मध्य प्रदेश हुआ करता था, वो हुआ करता था आपके एक नवंबर 2000 से पहले, क्योंकि एक नवंबर 2000 के दिन उसके टुकड़े हो गए थे, जिस कारण से उससे छत्तीसगढ़ नया राज्य बना था। तो जैसे ही छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ नया बना तो राजस्थान आपका पहले नवंबर पहले नंबर पर आ गया। तो इस बात का भी आप ध्यान रखें कि भाई राजस्थान क्षेत्रफल में पहले स्थान पर कब आया, तो वो एक नवंबर 2000 के दिन आया था। ये उसकी तिथि है जिसको आपको ध्यान रखना और नोट भी कर लेना, यहाँ से भी क्वेश्चन उठ जाता है क्षेत्रफल से रिलेटेड। चलिए दोस्तों, ये तो हुई आपके इसके क्षेत्रफल की बात। नेक्स्ट हम देखते हैं इसकी जनसंख्या। अब राजस्थान की जनसंख्या है इसमें इसका आठवें स्थान पे, जो कि है आपके छह करोड़ पिचासी लाख अड़तालीस हजार चार सौ सैंतीस, जो ये वर्ष 2011 तक की जनगणना के अनुसार ये बताई जाती है, है ना। तो देखो क्षेत्रफल में तो ये पहले नंबर पे, लेकिन जनसंख्या में ये आठवें नंबर पे, क्योंकि इसकी सबसे स्थिति ये है क्योंकि यहाँ ये जो आप देख रहे हैं राजस्थान को पूरे दो भागों में आपके ये विभाजित कर देती है, ये आपके अरावली जो है।
तो इसीलिए जो अरावली के इधर वाला हिस्सा है, पश्चिम वाला हिस्सा राजस्थान का, वो क्या सूखा रह जाता है, बारिश नहीं आ पाती है। जो बा, बादल होते हैं यूँ सीधे के सीधे यूँ निकल जाते हैं, यूँ ऊपर से ऊपर से इधर इधर। तो जो अजमेर से इधर वाला हिस्सा है, जो कोटा, ये आपके भीलवाड़ा, टोंक, जयपुर का कुछ हिस्सा, ये इधर सवाई माधोपुर, इनमें काफी अच्छी बारिश होती है। ये मैदानी बाग है, पठारी बाग है, और इधर सारा आपके मरुस्थल ही मरुस्थल है। इसीलिए यहाँ इधर जनसंख्या बहुत ही कम पाई जाती है, क्योंकि इसके सिक्सटी परसेंट में आपके मरुस्थल इलाका है, चालीस परसेंट में ही आपके इसके लोग रहते हैं ज्यादा। तो चालीस परसेंट में साठ परसेंट लोग रहते हैं और साठ परसेंट में चालीस परसेंट लोग रहते हैं। ये तो ये इसके जनसंख्या की बात, ठीक है दोस्तों, आपको ध्यान रखना है। अब इसके क्षेत्रफल से रिलेटेड एक दो चीजें और पूछ ली जाती है कि भाई ये आपके नीचे भारत के नीचे एक श्रीलंका छोटा सा देश है, उससे कितना बड़ा है, तो उससे पांच गुना बड़ा है। चेकोस्लोवाकिया से ये तीन गुना बड़ा है। इजराइल जो कृषि में बहुत ही माना हुआ देश है, उससे ये सत्रह गुना बड़ा है। और इंग्लैंड जिसको ब्रिटेन भी बोलते हैं, उससे ये दो गुना बड़ा है, जहां से आपकी ग्रीनविच रेखा गुजरती है लंदन शहर से, ये हमने पढ़ा ही था पिछली बार में, ठीक है दोस्तों। तो ये इन देशों का नाम पूछ सकते हैं, इसके क्षेत्रफल से रिलेटेड यहाँ से एक क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं हम। देखिए अगली स्लाइड में हमारे लिए क्या है, अगली स्लाइड में हम देखते हैं भारत की इसकी स्थिति, राजस्थान की स्थिति भारत के सापेक्ष किस स्थिति में है ये। तो आइए इसको देख लेते हैं अपन पहले इसका, इससे इससे पहले ये कितना कवर कर रहा है, ये क्षेत्रफल जो भारत के अंदर है ये कितना प्रतिशत में कितना कवर कर रहा है, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। तो ये देश के कुल भाग का दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है, है ना, इस चीज को भी आप ध्यान रखेंगे। और जनसंख्या है ये देश की पांच पॉइंट सड़सठ परसेंट यहाँ पे निवास करती है केवल राजस्थान के अंदर। यहाँ पे इस जगह, यहाँ पे ये जो येलो कलर का दिख रहा है आपको राजस्थान, बाकी जो पचानवे परसेंट जनसंख्या वो भारत के अंदर दूसरे राज्यों के अंदर रहती है, ठीक है दोस्तों। अब जनसंख्या इसको प्रतिशत को कैसे निकाले, क्षेत्रफल के प्रतिशत को, तो इसको आइए देखते हैं गणित के साथ हम दो दो हाथ कर लेते हैं। इसको निकालने के लिए एक सीधा सा तरीका, अगर आपको याद नहीं रहे तो हमें क्या करना है, भारत के क्षेत्रफल का एक्स प्रतिशत बराबर राजस्थान का क्षेत्रफल। तो भारत का क्षेत्रफल इंटू एक्स, भारत के क्षेत्रफल इंटू एक्स बटे सौ बराबर राजस्थान का क्षेत्रफल, और फिर आपको राजस्थान का क्षेत्रफल इंटू सौ बटे आपको भारत का क्षेत्रफल आ जाएगा, जो कि बत्तीस लाख सत्ताईस हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। और जैसे आप इसका भाग इसमें देंगे तो आपके दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत आ जाएगा इस तरह से। तो आप इसको एक बार अगर कर लेंगे तो फिर इसको रटने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, और बहुत इजी तरीके से है ये, आप कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, राजस्थान की स्थिति भारत के सापेक्ष कैसी है वर्ल्ड के मैप पे अगर अपन देखें तो। तो उससे पहले थोड़ा सा एक दिशा ज्ञान ले लेते हैं। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था, राजस्थान का आ, मैंने एक भूगोल का वीडियो बना रखा है जिसमें अक्षांश और देशांतर और दिशा ज्ञान के बारे में बहुत अच्छे से बता रखा है। तो उसमें हमने देखा कि शाम के टाइम में एक तारा रहता है जो कि आपके सप्तऋषि मंडल का जो जो आ, जो फरसा बना हुआ है उसका जो आखिरी तारा जो मुंह वाला तारा है उसको बिल्कुल पॉइंट करता है, तो वो आपके ध्रुव तारा रहता है। ये आप मेरे स्क्रीन में देख सकते हैं, एक शाम का सीन लिया गया है जिसमें यहाँ पे ये आपके ध्रुव तारा है। ठीक है, आइए एक मैं दिशा की जानकारी में मैं आपको और बताता हूँ। ये देखिए, ये आपका सप्तऋषि मंडल, ये तो एक फरसे टाइप में कुछ है, अगर आप उसको ध्यान से देखेंगे तो इसको सप्तऋषि मंडल बोलते हैं और इंग्लिश में इसको बिग डिपर बोलते हैं। तो इसका ये आखिरी तारा है इधर, इसके आखिरी छोर का तारा ये सीधा पॉइंट आउट जिस तारे को करता है इधर नीचे की तरफ, वो आपके उत्तर दिशा जानी जाती है और इसको नॉर्थ स्टार बोलते हैं और पोल स्टार भी बोलते हैं इसको, है ना। तो इससे हम दिशा की पता लगा लेते हैं पृथ्वी पर कि कौन सी दिशा रहती है सटीक दिशा। तो आपने उत्तर पता लगा ली तो आप बाकी दिशा का पता लगा सकते हो कि उत्तर महत्वपूर्ण दिशा है। उत्तर के ही बिल्कुल विपरीत में आपके दक्षिण दिशा होती है, जिससे सूरज उगता है वो आपके पूर्व दिशा होती है, और जब सूर्यास्त होता है वो आपके पश्चिम दिशा होती है। ये अपन ने पिछली बार भी जाना था, मैं आपको दोबारा रिपीट कर देता हूँ। तो आइए ये दिशा की जानकारी एक बार करने के बाद में हम इसको देखते हैं कि भारत के सापेक्ष इसकी कैसी स्थिति बन रही है। तो भारत के सापेक्ष एक बार देख लेते हैं। ये आपके उत्तर है, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, उत्तर पश्चिम, उत्तर पूर्व, दक्षिण पश्चिम और दक्षिण पूर्व। आपके जो मुख्य दिशाएं हैं वो उत्तर और पूर्व है, और पश्चिम दक्षिण नहीं लिख सकते, पूर्व दक्षिण नहीं लिख सकते या पूर्व उत्तर नहीं लिख सकते, क्योंकि उत्तर ही दक्षिण मेन दिशा है, तो इनसे ही सब दिशाएं बनेंगी सारी आपके। ठीक है दोस्तों, अब भारत के सापेक्ष इसकी स्थिति देख ले तो अब आपको सीधे सीधा ज्ञान हो रहा होगा कि भारत के सापेक्ष इसकी स्थिति क्या बन रही है। भारत के सापेक्ष इसकी स्थिति बन रही है उत्तर पश्चिम, क्योंकि भारत के ये देखेंगे तो ये उत्तर दिशा में है और इधर पश्चिम दिशा में भी है, तो उत्तर पश्चिम, तो नॉर्थ वेस्ट। तो जो रेलवे जोन भी आता है वो राजस्थान का ही आता है, नॉर्थ वेस्ट रेलवे, है ना। तो इस बात का भी आप ध्यान रखेंगे, उत्तर पश्चिम स्थिति है तो ये भी पूछा जाता है। अब देख लेते हैं वर्ल्ड के सापेक्ष कैसी स्थिति है राजस्थान की, तो वही आपकी सारी दिशाएं आपके मैप में आपके सामने है। अब देखो यहाँ से जो क्वेश्चन उठते हैं मैं आपको उसमें एक एक दिशा के बारे में बताता था। विश्व मानचित्र पर राजस्थान की स्थिति, सबसे पहले ग्रीनविच रेखा के सामने या भूमध्य रेखा के सामने, ये जो बीच वाली रेखा है ये आपके ग्रीनविच रेखा है या भूमध्य रेखा है इक्वेटर पर। तो इसके सापेक्ष देखेंगे तो ये उत्तरी गोलार्ध में, क्योंकि इससे नीचे दक्षिणी गोलार्ध होता है और उससे नीचे उत्तरी गोलार्ध, तो भारत आपके आता है उत्तरी गोलार्ध में, तो ये आपके उत्तर दिशा आ गई सीधी, या गोलार्ध पूछे तो उत्तरी गोलार्ध आ गया। ठीक है दोस्तों, ये तो हो गई आपके ये बात एक। नेक्स्ट देखते हैं कि ये आपके अगर ये पूछ ले क्या नाम है आपके ये प्राइम मेरिडियन जो ये रेखा है, समय वाली रेखा है, ठीक है, जो समय निर्धारित करती है आपके, और भूमध्य रेखा, इन दोनों के सापेक्ष ये कहाँ है? तो देखो इस दिशा के सापेक्ष तो पूर्व में है और इक्वेटर के सापेक्ष ये आपके है उत्तर में, तो ये हो गया आपके उत्तर पूर्व के अंदर हो गया भारत, भारत भी हो गया, राजस्थान भी हो गया, दोनों की स्थिति देखो भारत के सापेक्ष तो है ये आपके उत्तर पश्चिम, जबकि वर्ल्ड में ये इन अलग अलग रेखाओं के सापेक्ष क्या है, तो ये रेखाओं का आपको ध्यान रखना है। भूमध्य रेखा ये इसके सापेक्ष उत्तरी गोलार्ध में, और केवल एक एक रेखाओं का पूछे तो एक एक रेखाओं में भी हम पूछ सकते हैं कि ये पूर्व में है, अपने को सीधे पश्चिम नहीं टेक लेना है, इस बात का ध्यान रखना है, टोरे नहीं मारने अपने को, दिशाओं का ज्ञान अच्छे से कर ले और उसके बाद में रेखाओं को अच्छे से देख ले एक बार, ताकि आपको क्लियर हो जाएगा कि हर देखा हर रेखा के अलग ये अलग अलग चीजें हैं, है ना, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। चलो विश्व में भूमध्य रेखा के सापेक्ष अपन ने देख ही लिया, उत्तरी गोलार्ध में है और उत्तर पूर्व में है, ये चीज हमने देख लिया। अब ग्रीनविच रेखा के सापेक्ष ये केवल पूर्व में है रेखा की स्थिति, ये आप देख लेते हैं पूर्वी गोलार्ध, क्योंकि ये ग्रीनविच रेखा है ये आपके 180 डिग्री पे जो दो भागों में, जीरो डिग्री पे जो 180 इधर 180 इधर दो भागों में बांटती है, तो एक वाला भाग तो पूर्व हो गया और एक वाला भाग पश्चिम हो गया, और भूमध्य रेखा आपको उत्तर और दक्षिण में बांटती है, तो ये गोलार्ध हो गए। ठीक है दोस्तों, इस बात का आप ध्यान रखेंगे कि किस रेखा के सापेक्ष क्या बन रहा है। एक बार मैं फिर से रिवाइज कर देता हूं। ये आपके सबसे पहले भूमध्य रेखा के सापेक्ष स्थिति, तो ये आपके उत्तरी गोलार्ध। दूसरा है आपके भूमध्य रेखा और ग्रीनविच रेखा दोनों के सापेक्ष है, तो ये आपके उत्तर पूर्व के अंदर है। फिर कहते हैं केवल आपके ग्रीनविच रेखा के सापेक्ष, तो ये आपके पूर्वी गोलार्ध में है या पूर्व दिशा के अंदर। ठीक है, ये आपने बहुत अच्छा समझ लिया होगा, क्योंकि अगर बड़े लेवल पे अगर सवाल उठाएगा ये एग्जामिनर तो ये यहाँ से सवाल उठ सकता है आपको। ठीक है दोस्तों, अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट स्लाइड में हम देखते हैं रेखा है। हमने पढ़ा था अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा था भूगोल के उस वीडियो में, जिसमें दिशा अक्षांश और देशांतर रेखा के बारे में बताया गया था। अगर आपको ध्यान नहीं है तो आप मेरा वो पुराना वीडियो वापस देखें, ताकि वहां आपको थोड़ी और अच्छे से नॉलेज हो जाएगी। यहाँ केवल अपने एक ओवरव्यू टाइप में लेंगे कि भाई राजस्थान से रिलेटेड क्या चीजें हैं। अक्षांश रेखा जो आड़ी हुई रेखाएं होती है आपके, लेटी हुई, Latitude इंग्लिश में बोलते हैं Latitude, मतलब लेटी हुई, सोई हुई, अपने बताया लेटे हुए रहता है तो आड़ी रेखा है, इसको अक्षांश बोल दो, है ना, जिसको इक्वेटर भी बोलते हैं इंग्लिश में। बीचों बीच रहती है ये, पृथ्वी को दो भागों में डिवाइड करती है, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध, ये आपके इक्वेटर होता है। तो अब राजस्थान इन रेखाओं में कितने में गुजर रहा है ये देख लेते हैं, क्योंकि इसका क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये रेखाएं मैंने आपको सामने बना दी, अब मैं राजस्थान को इसमें फिक्स करता हूँ। ये आ गया आपके राजस्थान, है ना। तो इसको आप ध्यान से देखना है कि ये कितनी रेखाएं हैं। तो आप देखेंगे कि नीचे से ये तेईस डिग्री तीन मिनट से आपके 30 डिग्री 12 मिनट तक जाता है। अब ये पूछ लेता है इसका विस्तार कितना है या इसका अंतर कितना है, ये देखिए 23 डिग्री 3 मिनट से 30 डिग्री 12 मिनट, तो वो है आपके 7 डिग्री 9 मिनट का। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ये अंतराल पूछा जाता है, बहुत एग्जामों में पूछ लेता है। पिछली बार 2015 के फॉरेस्ट एग्जाम में हुआ था तो वहां से भी पूछा था ये सवाल, और कोणे के गांव में भी पूछे थे, तो वो अगली स्लाइड में अपन वो भी पढ़ेंगे। तो जो Forester और Forestguard है, जेल प्रहरी है, ग्राम सेवक है, इनके एग्जाम में यहाँ से सवाल बनता ही बनता है। REET वाले भी ध्यान रखें इसके बारे में, ठीक है। तो इसको आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इनको कोई रटने की जरूरत नहीं है। आपको क्या करना है, एक बार ये राजस्थान का नक्शा बनाना है अपनी कॉपी में, ये रेखाएं यहाँ नीचे लिखनी है, ऊपर लिखनी है, लिखोगे अंतर निकालोगे तो आपको इजीली आ जाएगा। इसमें रट्टा नहीं मारना है अपने को, चीजों को समझना है साइंटिफिकली तरीके से। ये तो ये बात हुई। अब बात कर लेते हैं अपन कि राजस्थान से मुख्य एक रेखा गुजर रही है जिसका नाम है कर्क रेखा। कर्क रेखा पे जो सूर्य होता है आपके लंबवत चमकता है, मतलब यहाँ पे सर्दियों में सूरज क्या होता है, नीचे चला जाता है, ठंड अपने बढ़ जाती है, आप देखोगे सर्दियों के दिनों में, और यहाँ लंबवत चमकता है। तो आपके जो बांसवाड़ा जिला है इसके बीचों बीच से गुजरती है रेखा और डूंगरपुर को टच करती हुई जाती है। इस बात का हमें ध्यान रखना है। तो पूछा जाता है कि यहाँ सर्वाधिक तिरछी किरणें कहाँ पड़ती है राजस्थान में, तो आप देखोगे सूरज यहाँ है तो तिरछी किरणें कहाँ पड़ेगी, यहाँ पे जो आपका गंगानगर है, श्री गंगानगर। इस बात का ध्यान रखेंगे आप कि श्री गंगानगर में सर्वाधिक तिरछी किरणें पड़ती है और बांसवाड़ा डूंगरपुर में सर्वाधिक लंबवत किरणें पड़ती है। ये तो एक ये बात हुई है ना। तो अब इसकी कर्क रेखा के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि भाई कर्क रेखा के बारे में क्या चीजें हैं। अभी कर्क रेखा की अगर हम बात कर ही रहे हैं तो ये भारत के किन किन राज्यों से गुजरती हैं, आइए इसको भी देख लेते हैं। राजस्थान से तो गुजर ही रही है आपके कर्क रेखा, और कहाँ से गुजर रही है ये एक क्वेश्चन बढ़ता है। आपके बांसवाड़ा का कुशलगढ़ तहसील है जहां से ये गुजर रही है। इस कुशलगढ़ का नाम आप ध्यान रखेंगे कि कर्क रेखा कुशलगढ़ से गुजरती है, ठीक है दोस्तों। अब कर्क रेखा पर आपके कितने राजस्थान के राज्य हैं तो वो हम देखते हैं आपके अगली स्लाइड के अंदर, भारत के कितने राज्य गुजर रहे हैं इससे। तो एक एक राज्य को हम देखते हैं। आइए, इसकी ट्रिक भी है, अपन ट्रिकों पे नहीं जाएंगे, पहले अपन समझेंगे कि कौन कौन से राज्य इस रेखा से गुजर रहे हैं, है ना। तो इसको आइए मेरे साथ देखिए। वैसे इसकी ट्रिक है तो ट्रिक पर अपन बाद में जाएंगे, पहले अपन देखते हैं गुजरात। सबसे पहले आ जाता है आपका गुजरात, जहां से रेखा शुरू हो रही है, ठीक है। गुजरात के बाद देखते हैं तो अगला नक्शे में क्या आ रहा है आपके राजस्थान, तो ये आ गया आपका राजस्थान, ठीक है दोस्तों। तीसरा है आपके एमपी, एमपी से ही टूटा हुआ है आपके छत्तीसगढ़, तो फिर अगला नाम आएगा छत्तीसगढ़ का। बिहार से टूटा हुआ है आपके ये झारखंड, तो अगला आएगा आपके झारखंड। झारखंड के बाद में आ जाता है आपके पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल में आपके देखो ये आ गया पश्चिम बंगाल सीधा सा। पश्चिम बंगाल के बाद में हम बांग्लादेश को पार करते हुए आगे जाएंगे तो हमारा आएगा त्रिपुरा। त्रिपुरा के बाद में आखिरी है मिजोरम। तो ये आपके आठ राज्य हो गए, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। तो इसकी ट्रिक ये देख सकते हैं, मैंने एक छोटी सी आपके लिए ट्राई करी है। राघु रामपुरा झारख झारखंड का एमपी बना। राघु से, रा से राजस्थान, गु से गुजरात, राम से मिजोरम, पुरा से त्रिपुरा, झार से झारखंड, गढ़ से छत्तीसगढ़, का साइलेंट है इसमें, एमपी से एमपी मध्य प्रदेश, बना, अपन अंक की मात्रा लगाइए बना, बना से हो गया आपके बंगाल, राघु रामपुरा झारखंड का एमपी बना। ये ट्रिक याद रख लें आप अगर, लेकिन पहले आपको सारे राज्य आने जरूरी है तो उसको अपने को डिटेल स्टडी करना है। तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों, ये भारत की GK में भी क्वेश्चन बनता है और राजस्थान में भी बनता है, ठीक है। इनका क्रम पूछ लिया जाता है, ठीक है, कौन सा राज्य नहीं है ये पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो इसका भी आप ध्यान रखेंगे, कर्क रेखा के ऊपर ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है आपका, जरूर जरूर आ सकता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट अगली स्लाइड में देखते हैं, अपन चलते हैं क्या है अगली स्लाइड में आपके पास। अक्षांश एवं देशांतर स्थिति में हम देखते हैं Longitude. ये आपके अक्षांश रेखा से जुड़ा हुआ था इसलिए अपन बताते हैं। अब Longitude देखते हैं। लॉन्ग, लॉन्ग मतलब लंबी, लंबी होती है, लॉन्ग लंबा होता है तो मतलब खड़ी रेखा है, तो देशांतर रेखा है, खड़ी रेखाओं के बीच में राजस्थान कितने में जा रहा है। Longitude ये समय को बताता है आपको, मैंने पिछली बार बताया था, दोबारा रिपीट मार देता हूँ। इंग्लैंड के ग्रीनविच शहर से गुजरता है, लंदन के पास है जो कि ये आपके समय निर्धारित करता है। भारत इससे साढ़े पाँच घंटे आगे हैं, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। इसके ऊपर भी मैंने देश बता दिए थे वर्ल्ड में कितने देश गुजरते हैं। अब देखिए राजस्थान इन खड़ी रेखाओं के बीच में कहाँ कहाँ से गुजर रहा है, इसकी स्थिति देख लेते हैं अपन एक एक। देशांतर स्थिति क्या है, तो ये आपकी है, मैं आपको बता दूं उनसत्तर डिग्री यहाँ से तीस मिनट से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट है ये पूर्वी देशांतर, इसका ध्यान रखना। तो ये इसका विस्तार कितना है, इसमें से आप ये घटा दो तो आठ डिग्री सैंतालीस मिनट आएगा आपके, ठीक है दोस्तों। तो इसका विस्तार भी पूछा जाता है बहुत बार, इस बात का हमें ध्यान रखना, आठ डिग्री सैंतालीस मिनट। अब देख लेते हैं राजस्थान के नक्शे के ऊपर ये इस रेखा से इस रेखा तक जाएंगे तो आठ डिग्री सैंतालीस मिनट के ऊपर अपन जाना पड़ेगा। इसमें इसकी खास बात क्या होती है कि सबसे पहले सूर्य उदय इधर होता है आपके धौलपुर जिले में, और सबसे बाद में होता है आपके इधर जैसलमेर के अंदर। वो मैं आपको सुदूर जो क्षेत्र पड़ेंगे राजस्थान में उसमें और बता दूंगा किस जगह है वो, उस जगह का नाम भी आपको ध्यान रखना है, लेकिन ये आपको रेखाएं ध्यान में रखनी है। उनसत्तर डिग्री तीस मिनट और अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट। इसको याद करने का सीधा सा तरीका है दोस्तों, आपको क्या करना है, पेंसिल उठा के राजस्थान का नक्शा ड्रॉ करना है आपकी, आपकी नोटबुक में, और ये रेखाएं लिखनी है। दो एक बार आप करोगे तो ये रेखाएं आपके मन में बैठ जाएगी कि क्या है, आपको रटने की, रट्टा मारने की कोई जरूरत नहीं है।
ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम राजस्थान के विस्तार में इसकी लंबाई और चौड़ाई देख लेते हैं। राजस्थान लंबा है या चौड़ा है ये देख लेते हैं। ठीक है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है राजस्थान लंबा है या चौड़ा है, तो देखने में पता चलता है राजस्थान यार लंबा हो सकता है, पर एक्चुअल में राजस्थान है आपके चौड़ा, क्योंकि उत्तर से दक्षिण तक ये 826 किलोमीटर और पूर्व से पश्चिम तक है ये आठ सौ उनसत्तर किलोमीटर, इधर जैसलमेर से लेकर धौलपुर तक आपको ध्यान रखना है। तो राजस्थान क्या हुआ, चौड़ा। अब इसका विस्तार या इसकी अंतर पूछ लेता हूँ, उनसत्तर में से छब्बीस घटा दो बचेंगे तैयलीस किलोमीटर, तो तैयलीस किलोमीटर का इसके अंतर आ जाता है, इस बात का हमें ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ से एक क्वेश्चन उठता है कि भाई जहाँ पे ये दोनों रेखाएं काट रही हैं आपके, ये दोनों रेखाएं आपके जहाँ पे ये काट रही है, तो वो जगह कौन सी है। इसके लिए एक छोटी सी ट्रिक है, ये आपको इसको ऐसे ध्यान रखेंगे यार अपन घर बनाते हैं तो घर में अपने आजकल मार्बल ग्रेनाइट वगैरह लगाते ही हैं, तो क्यों ना हम मार्बल ग्रेनाइट आपके नागौर से मंगवा ले हुए। नागौर में एक बहुत अच्छी जगह है जिसका नाम है, बहुत मार्बल के नाम से फेमस है मार्बल ग्रेनाइट में, उसका नाम है मकराना, जहाँ पे व्हाइट मार्बल बहुत मिलते हैं। तो ये वही जगह है जो बीचों बीच काट रही है, उसका नाम है मकराना, है ना। तो ध्यान रखना है कहाँ से काटती है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछता है किस जिले में मकराना है ना, तो ये नागौर के अंदर है। इस बात का आप ध्यान रखेंगे कि कहाँ पे ये दोनों रेखाएं काटती है, अक्षांश और देशांतर रेखा है, वो जगह है मकराना। चलो अब राजस्थान की आकृति के बारे में बात कर लेते हैं, कैसी आकृति है। आकृति मैंने पहले ही बना दी, आपको दिख रहा होगा ये आकृति है ना। आकृति एक सिद्धांत पर आधारित है जिसका नाम है वेगनार सिद्धांत। अब ये वेगनार सिद्धांत कौन है? वेगनार सिद्धांत एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने कार्बोनिफेरस युग के आधार पर एक तथ्य निकाला कि उस समय क्या सारे जो स्थलखंड थे, जो सारे पृथ्वी के भाग थे, वो एक ही उसमें मौजूद थे, एक ही स्थलखंड में थे कार्बोनिफेरस युग में। तो ये वेगनार सिद्धांत पे भी राजस्थान आधारित है। उस समय टुकड़े नहीं हुए थे, सारी स्थलीय आकृतियां एक ही जगह थी। तो ये इसको पेंजिया भी बोला इसने, वेगनार ने, जो आपके ये वैज्ञानिक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं इसकी आकृति विषम कोणीय चतुर्भुज। आप देख रहे हैं ये इसके विषम कोणीय चतुर्भुज है। यहाँ तो आपके कोणे बिल्कुल सटीक है, क्योंकि यहाँ केवल आपके ये वर्ग ही बना हुआ है, विषम कोणीय चतुर्भुज बना हुआ है बिल्कुल। लेकिन ये पतंगाकार, पतंग जैसा है, आपने पतंग उड़ाई होगी, अभी मकर संक्रांति आएगी चौदह तारीख को तो सभी पतंग उड़ाएंगे, तो ये आपके पतंग जैसा है, ध्यान रख लेना। छोटे बच्चे के फॉर काइट पतंग होता है, है ना। तो अब देख लेते हैं इसकी सबसे ऊंची जगह कौन सी है राजस्थान में, तो वो है गुरु शिखर, उसकी है 1722 मीटर। इसका ध्यान रखना, ये आपके सिरोही के अंदर है 1722 मीटर, माउंट आबू, ध्यान रखना है गुरु शिखर 1722 मीटर। नेक्स्ट है आपके निम्न बिंदु कौन सा है, वो है आपके सांबर झील, <clears throat> जो कि आपके जयपुर के पास में है। ध्यान रखना, खारे पानी की ये झील है राजस्थान की, नमक बनता है यहाँ पे। ये सबसे निम्न बिंदु है राजस्थान का। ये अपने इसकी आकृति के बारे में बात कर रहे हैं। नजदीक बंदरगाह, राजस्थान को सामान ले जाना है, सामान लाना है, ट्रके भर भर के जाती है तो कहाँ जाती है, नेशनल हाईवे आठ से होके सीधे आपके कांडला पोर्ट जाती है, जो कि गुजरात है। तो सबसे नजदीकी कांडला पोर्ट है ये आपका।
अब सबसे ऊंचा बांध है आपके जाखम बांध है, इक्यासी मीटर है आपके, इसको ध्यान में रखना है। सबसे ऊंचा बांध कहाँ सा बांध आएगा जब हम बांध के अंदर भी पढ़ लेंगे। अब पढ़ते हैं इसकी जलवायु। जलवायु कैसी है, क्योंकि भूमध्य रेखा से ऊपर, इसके नीचे से यहाँ पे कर्क रेखा जा रही है। कर्क रेखा तो मतलब कर्क रेखा से ऊपर होता है उष्ण कटिबंध, ये उष्ण कटिबंध में है आपके, ध्यान रखना आपको, जहाँ पे गर्मी भी लगभग लगभग ठीक पड़ती है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं जो ये परिभाषा दी है विषम कोणीय चतुर्भुज ये पतंगाकार किस वैज्ञानिक ने दी, तो उसका नाम है टी एच हैंडले। ये क्वेश्चन आ सकता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका ध्यान रखें। ये राजस्थान ने देखो अब फिट हो गया ना आपके इस पतंग के अंदर, तो ये परिभाषा टी एच हैंडले ने दी है कि ये विषम कोणीय चतुर्भुज या पतंगाकार है। तो ये आकृति के बारे में आप ध्यान रखेंगे, ये बातें महत्वपूर्ण बातें हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन उठने के काफी आसार रहते हैं। अगला हम देखते हैं राजस्थान के सुदूर स्थित कोणों के गांव। आखिरी छोर कौन कौन से, उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, कौन कौन से गांव है तो देख लेते हैं अपन। पहला गांव आपके कोणा गांव है जो कि आपके श्री गंगानगर जिले में पड़ता है, इस बात का ध्यान रखेंगे। ये उत्तर का गांव है कोणा गांव। नेक्स्ट गांव है आपके सिलोन गांव राजाखेड़ा, जो आपके धौलपुर के अंदर पड़ता है, राजाखेड़ा तहसील है सिलोन। नेक्स्ट हम देखते हैं पश्चिम के अंदर कटरा। कटरा आपको याद रखना है, गाना है ना कटरा का टिकट कटा ले पिया, ये आपके फतेहगढ़ सम तहसील के अंदर है, इसको आपको ध्यान रखना है कि कटरा जैसलमेर के अंदर है। आखिरी गांव है वो आपका है बोरकुंड कुशलगढ़ के अंदर, जो कि आपके कुशलगढ़ किसमें पड़ता है, अभी पढ़ा था अपने कर्क रेखा के अंदर, बांसवाड़ा जिले के अंदर बोरकुंड जगह का नाम रखना है इसका याद। तो ये सुदूर कोणों के चारों गांव हो गए, इसको ध्यान रखना है। सबसे पहले सूर्योदय होता है आपके धौलपुर के अंदर, ठीक है दोस्तों। और यहाँ तक आते आते आपके कटरा के अंदर सबसे बाद में सूर्योदय होता है, और सबसे देर से सूर्यास्त कहाँ होता है तो वो आपके कटरा के अंदर होता है, इस बात का भी आप ध्यान रखेंगे। तो ये कोणों के गांव ध्यान रखना। Forester में यहाँ से सवाल आया था 2015 के अंदर, तो इससे सवाल उठता ही उठता है आपके राजस्थान की स्थिति एवं विस्तार के अंदर। अगली नेक्स्ट टाइम में हम इसका पढ़ने वाले हैं टॉपिक, वो है इसकी स्थलीय सीमा, सीमा ज्ञान के बारे में, कौन सी सीमा कहाँ तक जा रही है, ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आपको, मैं आशा करता हूँ आपको जरूर आनंद आया होगा, और मेरे साथ चैनल के साथ बने रहिए और नई नई जानकारियों का लाभ लेते रहिए। मैं और मैं आपका फिर से धन्यवाद करना चाहूँगा, आपने।